तो आइए हम जरा देख लेते हैं न्यूटन के गति के नियम को। तो न्यूटन ने तीन नियम दिए और तीनों बहुत इंपॉर्टेंट है, तीनों बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे एक और बात मैं आपको याद दिला दूँ, बहुत सारे स्टूडेंट्स को एक छोटा सा डाउट हो जाता है। जब गति के नियम पूछा जाता है तो वो गति के समीकरण बताने लगते हैं, ठीक है। गति का नियम पूछा जाता है तो क्या, गति के समीकरण, है ना, उनको याद आने लगता है क्या, वो जो हमने पढ़ा था v equals to U plus A T, S equals to U T plus half A T square और v square minus U square equals to two A S, ये याद आने लगता है भाई, ठीक है। ये क्यों याद आने लगता है उनको? क्योंकि उनको पता है भैया ये तीन होते हैं, अच्छा यही वाले हैं। और कभी ये पूछा जाए तो ये बताते हैं, ये पूछा जाए तो ये बताते हैं। भाई एक बात ध्यान रख लेना, ये समीकरण है, ये क्या है, समीकरण, ऐसा करके याद रख लीजिएगा। ये गति का समीकरण है और ये गति का नियम है। ये गति का क्या है, नियम, ये गति का नियम है और ये गति का समीकरण है, ठीक। याद रह जाएगा कैसे, क्योंकि भाई ये नियम जो है ना, देखिए इसमें कोई फॉर्मूला एज सच नहीं आएगा। और ये समीकरण की बात करेंगे तो भाई बिना इक्वेशन के, बिना फॉर्मूले के कैसे होगा समीकरण, तो याद रख ले समीकरण ये होता है भाई। ये किसमें पढ़ा था हमने, गति वाले चैप्टर में, ठीक। और जब हम गति के नियम की बात करते हैं तो भाई ये है न्यूटन के गति के नियम। चलिए अब कंफ्यूजन आई थिंक क्लियर होगा, तो हम शुरू कर लेते हैं हमारे न्यूटन के गति के नियम। तो देखिए न्यूटन ने क्या कहा कि कोई भी द्रव्यमान होगा, मतलब किसी के अंदर भार होगा, मास होगा, तब उसके ऊपर तीन नियम लागू होंगे। और ये चूँकि नियम है तो सिर्फ और सिर्फ हमारी पृथ्वी पर नहीं, यह ब्रह्मांड में कहीं पर भी लागू होंगे जहाँ जहाँ द्रव्यमान हो, ठीक। नियम का मतलब ही होता है कि यूनिवर्सली बिल्कुल सत्य हो, ठीक है। नियम का क्या मतलब है, यूनिवर्सली बिल्कुल सत्य होगा। तो क्या है, तो इन्होंने सबसे पहला नियम दिया, गति का प्रथम नियम, जो जिस किसके ऊपर बेस्ड है भाई, जड़त्व। जड़त्व चूँकि हम अभी पढ़ चुके, तो हमको अब समझ में आ रहा होगा कि भैया कुछ इसी के आसपास होगा कि वो अपने चेंज को विरोध करेगा। दूसरा नियम है वो होता है संवेग परिवर्तन की दर पे। अभी जस्ट हम पढ़ने वाले हैं कि संवेग क्या होता है, ठीक है, संवेग क्या होता है इसको। और जो तृतीय नियम है वो क्रिया प्रतिक्रिया पर आधारित है। तृतीय नियम, हम कुछ करेंगे तो हमको कुछ प्रतिक्रिया मिलेगी, उस पर आधारित है। तो ये तीनों नियम के बारे में हम एक एक करके देखेंगे कि भाई क्या होता है। तो सबसे पहले चूँकि हम जड़त्व तो पढ़ चुके हैं तो जरा फर्स्ट नियम की बात कर लेते हैं। तो गति का पहला नियम जड़त्व पर चूँकि आधारित है, तो क्या कहता है भाई कि प्रत्येक वस्तु अपनी स्थिर अवस्था या सरल रेखा में एक समान गति की अवस्था में बनी रहती है जब तक कि उस पर कोई बाहरी असंतुलित बल कार्यरत ना हो। यही तो तब से कह रहे हैं। इस लाइन को कहने में और जड़त्व का कहने में कि भैया कोई भी वस्तु अपने अंदर हो रहे अवस्था परिवर्तन का विरोध करती है। जड़त्व में क्या कहेंगे भाई, देखिएगा थोड़ी सी चेंज है, है ना, पेपर में अगर आता है तो भाई थोड़ा थोड़ा सा चेंज है दोनों में। क्या चेंज है, मूल बात जो है वो बिल्कुल सेम है, लेकिन उसका कहने का तरीका चेंज है। क्या चेंज है भाई? तो वहाँ पे जड़त्व में कहते हैं कि भाई कोई भी वस्तु, कोई भी द्रव्यमान अपने अवस्था में हो रहे परिवर्तन का विरोध करती है, अपने अवस्था में हो रहे परिवर्तन का विरोध करती है। जबकि हम बात करते हैं किसकी भाई? गति के प्रथम नियम की, तो ये कहते हैं कि अगर कोई वस्तु विरामावस्था में है तो उसी अवस्था में रहना चाहती है, या फिर अगर किसी सरल रेखा में एक समान चाल से चल रही हो तो वो उसी समान चाल से चलती रहना चाहती है। कब तक? जब तक कि कोई असंतुलित बल कार्यरत ना हो। अच्छा भाई, संतुलित बल लगा देंगे तो क्या होगा? तो परिवर्तन ही नहीं होगा, वो चल रही है चलती रहेगी, विराम अवस्था में विराम में ही रहेगी। परिवर्तन होने के लिए असंतुलन जरूरी है, परिवर्तन होने के लिए हमको असंतुलन होना, असंतुलित करना जरूरी है। मतलब अगर दूसरे शब्दों में देखा जाए तो देखिए वही लाइन आ गई, सभी वस्तुएँ अपने अवस्था में परिवर्तन का विरोध करती है। अर्थात ऐसा कह सकते हैं कि ये जो है ये जड़त्व के नियम पर ही आधारित है। प्रथम नियम जड़त्व के नियम पर ही आधारित है। अच्छा, इसको कैसे एक्सपेरिमेंटली प्रूफ करें, कैसे समझे भाई ऐसा कैसे होगा? तो आप एक सिंपल सी बात समझिए। देखिए, एक ग्लास ले लेते हैं, है ना, हमारे बुक वाले भी यही वाला एक्सपेरिमेंट डील करते हैं। और इस ग्लास के ऊपर एक रख लिया हमने क्या, कार्डबोर्ड, ठीक है, एक पेपर, पेज, कार्ड, कुछ भी रख लिया। यहाँ पर रख दीजिए एक कॉइन, क्या रख दिया यहाँ पे, एक सिक्का, और झटके से इस कार्ड को खींच लीजिए। तो क्या होगा, अगली फेस में, अगली फेस में आप देखेंगे तो ये जो कॉइन है, ये कॉइन इस ग्लास में गिरा हुआ मिलेगा। ये कॉइन क्या होगा, इस ग्लास में आकर के गिर जाएगा। क्यों गिर रहा है? क्योंकि देखिए आपने क्या किया हुआ है, आपने क्या किया हुआ है कि इस कॉइन को किसमें रखा है, रेस्ट में। रेस्ट मतलब विराम अवस्था में। और ये कार्ड को आपने अचानक से गति में ला दिया। तो भाई ये अगर रेस्ट में है तो ये रेस्ट में ही रहेगी ना, ये थोड़ी ना गति करना चाहती है। तो कॉइन भैया यहीं के यहीं रह गई और कार्ड हट गया, तो ये क्या यहीं टिकेगी? नहीं, गुरुत्वाकर्षण बल के कारण वो नीचे गिर गई। तो मुझे इसमें इंटरेस्ट था कि ये जो कार्ड था वो वहीं के वहीं, मतलब जहाँ पे कार्ड था उसको खींच दिया तो कॉइन वहीं के वहीं रह गया। मतलब एक किसका उदाहरण हो गया भाई कि जो विराम अवस्था में वो विराम अवस्था में ही रहना चाहती है, नहीं तो ये कार्ड के साथ चली जाती ना। अब कैसे कहेंगे कार्ड के साथ? तो देखिए इसी कार्ड को आप धीरे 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 खींचिए, इसी कार्ड को हम क्या करें, धीरे धीरे खींचे। अगर इसी कार्ड को हम धीरे धीरे खींचते हैं तो हम ऐसा पाते हैं कि वो सिक्का भी हमारे धीरे धीरे साथ में आ जाता है, ठीक है। और क्या एग्जाम्पल हो सकते हैं, क्योंकि ये जो चैप्टर है ना इसमें एग्जाम्पल ही सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये साफ सुथरे तरीके से ऐसा दिया भी जाता है क्वेश्चन पेपर में कि एक कंडीशन दे देंगे, बोलेंगे भैया बताइए किस कारण से हो रहा, प्रथम नियम पे आधारित था, द्वितीय पे था, तृतीय पे था, ठीक है। दूसरा यह भी कि आपको आता ही है प्रश्न इसमें कैसा कि गति के प्रथम नियम को सोदाहरण समझाइए, मतलब सोदाहरण मतलब उदाहरण सहित समझाइए।
और क्या होता है भाई, तो और समझते हैं हम जरा। जैसे हम बस में खड़े हों, है ना, बस में क्या हो भाई, खड़े हों, और जब बस में हम खड़े होते हैं तब की स्थिति क्या होती है कि हमारा जो पैर है, जो हमारा पैर है वही बस की बॉडी से कनेक्टेड होता है, बाकी पूरी की पूरी बॉडी हवा में है भाई, ठीक है। अब अचानक से बस चल गई, तो बस चलेगी तो क्या होगा, हम ऐसा पीछे की तरफ झुक जाएँगे। क्यों पीछे की तरफ झुकते हैं? क्योंकि हमारे ऊपर की जो बॉडी है वो कहां है भाई, वो स्थिर अवस्था में, रेस्ट में। किसमें है? स्थिर अवस्था में, रेस्ट में। ये, ये भाई साहब ऐसे खड़े थे, बस चलने लगी तो ये इनके बॉडी का ऊपर का हिस्सा ऐसा झुक गया, लेकिन ये पैर वाला हिस्सा यहीं के ही है। अब ऐसा क्यों हुआ? तो ये पैर वाला जो हिस्सा था ये बस के संपर्क में था, तो ये बस आगे बढ़ गई तो पैर वाला हिस्सा तो आगे बढ़ गया, ऊपर की बॉडी रेस्ट में थी तो वहीं के वहीं रह गई, तो पैर आगे चला, ये पीछे नहीं गया। आप ऐसे समझ सकते हैं पैर आगे चला गया, तो पैर आगे जाएगा तो ये बॉडी पीछे ही जाएगी ना, तो ऐसे झुक जाएँगे। सिमिलरली अब वो चलना शुरू कर दिया, चलना शुरू कर दिया मतलब बॉडी की टेंडेंसी क्या हो गई, गतिज ऊर्जा में आ गई, मतलब गत्यावस्था में आ गई, गति कर रहा है। अब अचानक से ब्रेक लग गया, तो ब्रेक लगता है तो क्या होगा भाई, पैर जो है वो अचानक से स्थिर अवस्था में आ गई और ऊपर की बॉडी अभी भी गतिज अवस्था में, तो बॉडी क्या होगी, आगे की तरफ गति कर जाएगी और पैर वहीं के वहीं रह जाएगा। मतलब कि भाई जो पोर्शन जिस अवस्था में वो उसी अवस्था में रहना चाहती है, ठीक है, अगर आप बदलने की कोशिश करेंगे तो पहले तो वो विरोध करेगी, तो ये क्या करती है, विरोध। इसीलिए क्या करते हैं भाई कि जैसे बस में जहाँ खड़े होने की होती है तो ऊपर में भी एक ऐसा चेन बना देते हैं कि भाई इसको ऐसा पकड़ लो, पकड़ने से क्या होता है कि आपको ऊपर से भी एक सपोर्ट मिल जाता है। या फिर जनरली ऐसा करते हैं, बहुत सारे लोगों को आपने देखा होगा कि जो बस के अंदर पोल होता है या फिर सीट होता है उससे ज्यादा से ज्यादा बॉडी को टच करा के रखते हैं। बॉडी का जितना हिस्सा बस के बॉडी से टच में होगा उतने कम झटके लगेंगे, ठीक है। क्यों कम झटके लगेंगे? क्योंकि बॉडी का जितना हिस्सा उससे टच में होगा वो उतनी जल्दी उसके साथ में रेस्ट में आ जाएगा या फिर वो उतनी जल्दी उसके साथ गति में आ जाएगा, ठीक है। तो मतलब क्या होता है भाई कि जो वस्तु जिस अवस्था में है उसी अवस्था में रहना चाहती है जब तक कि उस पर कोई बाह्य बल ना लगाया जाए। इसका प्रूफ भी आपने देख लिया, ठीक है। जब कार भी होती, कार में हम पूरे सीट पे बैठे बहुत आराम से, लेकिन कार अचानक से जब चलना शुरू होता है हम ऐसा पीछे की तरफ झुक जाते हैं और सामने से मान लीजिए अच्छी तेजी में चल रही है, कुछ आ गई रास्ते में, कुछ गाय वाय, कोई जानवर वानवर, तो सडनली ब्रेक लेता आदमी सब आगे की तरफ ऐसा झुक जाते। क्यों झुकते भाई? क्योंकि पूरी बॉडी गति ऊर्जा में थी, गति अवस्था में थी, चल रही थी, अचानक से ब्रेक लगा और जितना बॉडी का पार्ट कार की सीट से संपर्क में था वो सब तो भैया रुक गया, और जो खुला था वो क्या होगा, आगे की तरफ चला जाएगा। क्लियर होगा I think कि ये यह बताता है, या नियम क्या बताता है, किसी वस्तु पर लगने वाला बल असंतुलित बाह्य बल उसके वेग में परिवर्तन करता है और वस्तु त्वरित हो जाती है। मतलब जैसे आप रेस्ट में चलना शुरू कर दिया तो बाहर से लगा बल, और वो बाहर से लगा हुआ बल ने क्या किया, उसमें त्वरण उत्पन्न किया, उसके वेग में परिवर्तन उत्पन्न किया। तो फर्स्ट नियम I think clear हो गया होगा। फर्स्ट नियम जड़त्व पे आधारित है। क्या समझे? प्रथम नियम जड़त्व पे आधारित है, मतलब वो अपने अंदर हो रहे अवस्था में परिवर्तन का विरोध करेगी, अपने अंदर हो रहे अवस्था में परिवर्तन का विरोध करेगी। और इस विरोध के कारण क्या होगा कि स्थिर अवस्था की चीज स्थिर रहना चाहेगी, गति अवस्था की चीज गत्यावस्था में ही रहना चाहेगी। चलिए बढ़ता हूं मैं थोड़ा सा और आगे इसमें, और हम जरा देख लेते हैं द्रव्यमान को। जो ये मास है ना, जिसकी बात करें कि जड़त्व किसके कारण हो रही है, इस मास के कारण, द्रव्यमान के कारण। तो एक ऐसा दिमाग में ख्याल आता है कि भाई जड़त्व का भी जो हमने मान लिखा वो केजी लिखा, भाई इसको भी केजी में नापते हैं, और द्रव्यमान भी हम जानते हैं कि केजी में होता है, तो दोनों में डिफरेंस क्या है? ठीक है, एक डिफरेंस देखिए द्रव्यमान और जड़त्व में यहां देखने को मिल रहा है। फिर आगे चल के गुरुत्वाकर्षण वाले चैप्टर में देखेंगे द्रव्यमान और भार में क्या अंतर है। तो मैं थोड़ा सा सिर्फ आपको एक्सप्लेन कर दूं, द्रव्यमान का मतलब होता है कि वो वस्तु जिस चीज से बनी है, मतलब उसके अंदर के उपस्थित पदार्थ की जो मात्रा है उसको कहते हैं द्रव्यमान। जिन चीजों से मिलकर के बनी है, जो उसके मात्रा मतलब उसके जो कण है, जो पार्टिकल्स हैं, उनको कहते हैं हम द्रव्यमान। जबकि हम भार किसको कहते हैं, तो भार कहते हैं जिसके कारण गुरुत्वाकर्षण बल हमको खींच रही है, तो वो छोड़ते हैं हम अभी के लिए। अभी के लिए हमें द्रव्यमान और जड़त्व की बात करना है, तो द्रव्यमान को पहले समझते हैं, फिर दोनों का कंपैरिजन भी देखेंगे, तुलना भी देखेंगे। तो भाई उपस्थित मात्रा जो होती है ना उसके अंदर, जिसके कारण वो बना है, उसको कहते हैं हम द्रव्यमान। एम से लिखते हैं, ठीक है, और इसको हम नापते हैं कि इसमें किलोग्राम या ग्राम। ग्राम किसमें भाई, सीजीएस में नापना हो, छोटी इकाई होती है सीजीएस, उसमें नापना हो तो ग्राम। और जब एसआई मात्रक की बात करते हैं तो किसमें नापी जाती है, किलोग्राम। एसआई में नापेंगे तो किसमें, किलोग्राम है। अच्छा, द्रव्यमान किसी वस्तु की जड़त्व का माप होता है। यही द्रव्यमान उस वस्तु में जड़त्व का भी क्या होता है, माप होता है। मतलब इसी द्रव्यमान के कारण, इसी द्रव्यमान के कारण उस वस्तु के अंदर जड़त्व उत्पन्न होता है। जड़त्व का मतलब क्या था, जिसके कारण वो हो रहे अवस्था में परिवर्तन का विरोध करती है। जड़त्व का मतलब अपने अंदर हो रहे अवस्था में परिवर्तन का विरोध करती है। मतलब कोई भी चीज द्रव्यमान के कारण ही अपनी अवस्था में हो रहे परिवर्तन का विरोध करती है। अगर उसके अंदर द्रव्यमान नहीं होता तो अपनी अवस्था में हो रहे परिवर्तन का कोई भी विरोध नहीं करती। ठीक है, तो अब देख लेते हैं जरा हम कि इन दोनों में अंतर क्या है। तो क्या अंतर है भाई? तो जड़त्व जो होता है, जो जड़त्व होता है वो किसी वस्तु का गुण या प्रवृत्ति, मतलब प्रवृत्ति टेंडेंसी है ना, हम क्या कह रहे हैं, जड़त्व क्या है भाई, किसी वस्तु का ये गुण है कि वो उसके अंदर हो रहे अवस्था में परिवर्तन का क्या करे, विरोध करे। ठीक, जबकि द्रव्यमान क्या है भाई, किसी वस्तु में उपस्थित पदार्थ की मात्रा, मतलब वो जिस चीजों से मिलकर के बना है, जो उसके पदार्थ की मात्रा है, वो होती है हमारी क्या, द्रव्यमान।
और भाई जब नापने की बारी आती है ना, तो जड़त्व किस चीज से नापा जाएगा? तो ये नापा जाएगा द्रव्यमान से। और द्रव्यमान किसी और टर्म से नहीं नापा जाता, वो तो स्वयं ही, मतलब द्रव्यमान सीधे सीधे कैलकुलेट हो सकता है। मतलब क्या कहता हूं मैं कि जो जड़त्व है वो किसी वस्तु के द्रव्यमान से नापा जाता है, जबकि ये स्वयं से ही नापी जाने वाली राशि है। मतलब सिर्फ और सिर्फ एक यही डिफरेंस है कि भाई जो जड़त्व है वो उसकी प्रवृत्ति है और द्रव्यमान जो है वो उसकी उपस्थित मात्रा है। द्रव्यमान उसमें उपस्थित मात्रा है, जबकि जड़त्व जो है वो उसकी क्या है? प्रवृत्ति है, उसकी टेंडेंसी है। ठीक है, चलिए।